हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी CAFE पे। दोस्तों, आए दिन तालिबान सरकार महिलाओं पर एक न एक पाबंदियां लगाती रहती हैं। कभी बुरखे के लिए तो कभी घूमने के लिए, कहीं भी कुछ भी पाबंदियां लगा देती हैं। दोस्तों, अभी हाल ही में तालिबान सरकार ने खुले लॉन वाले रेस्टोरेंट में महिलाओं के प्रवेश पर रोक लगा दी है। तालिबान ने कहा है कि कुछ लोगों की शिकायत पर ऐसा कदम उठाया गया है। ऐसी शिकायतें सामने आई हैं कि इस तरह के स्थानों पर महिलाएं और पुरुष साथ होते हैं और महिलाएं हिजाब नहीं पहनती। दोस्तों, अफगानिस्तान की तालिबान सरकार ने एक नया फरमान जारी किया है। इस फरमान के तहत खुले लॉन वाले रेस्टोरेंट में महिलाओं के अकेले या परिवार के साथ प्रवेश करने पर रोक लगा दी गई है। दोस्तों, यह प्रतिबंध केवल हेरात प्रांत पर लागू है। दोस्तों, हेरात प्रांत अफगानिस्तान का एक शहर है, वहां पे इसको लगाया गया है। दोस्तों, तालिबान सरकार का कहना है कि इस्लामिक गुरुओं और लोगों की सलाह पर खुले लॉन वाले रेस्टोरेंट में महिलाओं के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है। तालिबान ने कहा कि कुछ लोग की शिकायत पर ऐसा कदम उठाया गया है। ऐसी शिकायतें सामने आई थी कि इस तरह के स्थानों पर महिलाएं और पुरुष एक साथ होते हैं और महिलाएं हिजाब नहीं पहनती। ऐसे स्थानों पर महिलाओं के लिए पर्दे की व्यवस्था भी नहीं है। दोस्तों, तालिबान सरकार ने गर्भ निरोधक गोलियों को भी बैन कर दिया है। दोस्तों, उनको ऐसा लगता है कि मुस्लिम आबादी को कंट्रोल करने के लिए इन गर्भ निरोधकों का इस्तेमाल किया जाता है। इसी वजह से उन्होंने घर घर जाकर चेतावनी जारी की है कि इन दवाओं का किसी भी सूरत पर इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। दुकानदारों को भी धमकी दी गई है कि इस प्रकार के किसी भी दवा या स्टॉक को रखने की इजाज़त नहीं है। दोस्तों, वहाँ पे लड़कियों की शिक्षा पर भी पाबंदी है। अफगानिस्तान में प्राइवेट यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाली छात्राओं के यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम में बैठने पर रोक लगा दी गई थी। इस आदेश का पालन नहीं करने वाले यूनिवर्सिटी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की बात कही गई थी। इससे पहले महिलाओं को पार्क जाने, जिम जाने पर भी रोक लगाई जा चुकी है। दोस्तों, महिलाओं के मीडिया में भी काम करने पर अफगानिस्तान रोक लगा चुका है। दोस्तों, अफगानिस्तान में तालिबान सरकार ने स्कूली शिक्षा बंद करने के बाद मीडिया सेक्टर में भी महिलाओं पर कई तरह के प्रतिबंध लगाए थे। मीडिया को तालिबान की तरफ से दो टूक कहा गया था कि कोई भी महिला एंकर पुरुषों के साथ शो होस्ट नहीं करेगी, वहीं किसी भी महिला गेस्ट को भी शो में नहीं बुलाया जाएगा। दोस्तों, बता दें कि अगस्त 2021 में अफगानिस्तान की सत्ता पर काबिज होने के बाद तालिबान लगातार महिलाओं पर नई नई पाबंदियां लगा रहा है। तो thank you so much guys for watching the video. Like, share and subscribe the channel. Thank you so much.